namaskar, Jay Mata ki, kaise hain aap sab? Main hoon Sonia aur aaj main aapko dikha rahi hoon Sadar Bazar ki do do market ka collection, wo bhi ek saath. Aur ek saath market explore karne ka video dikhane ka karan hai sirf garmi garmi garmi. Bhai dekho itni गर्मी हो रही है ना, सुबह उठते ही गर्मी लगनी शुरू हो जाती है, सूरज देव इतनी तेज़ चमक रोशनी के साथ प्रकट हो जाते हैं। और गर्मी की वजह से ना आज मैंने जल्दी जल्दी से मार्केट को एक्सप्लोर करके फटाफट घर की रफ्तार पकड़ ली थी। तो आज आप वीडियो में rui mandi और सदर मेन patri market का कलेक्शन एक साथ देखने वाले हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो आज sadarbazar का मैं आपको काफ़ी अच्छा अच्छा कलेक्शन दिखाने वाली हूँ। सबसे पहले मुझे यहाँ पर कुछ मेकअप बॉक्स, वैनिटी बॉक्स और बैंगल बॉक्स नज़र आए थे। और देखो इतनी अच्छी क्वालिटी मैंने आप sadarbazar की patri market से ऐसा कलेक्शन खरीद सकते हो। तो ऐसी कलेक्शन वेडिंग सीज़न के लिए तो ज़रूरी होती होती है, लेकिन अगर आपको इस तरह के बॉक्सेस खरीदने का शौक़ है, खरीदना चाहते हो, तो ये आपको 200, 250, 300, 350 रुपये की रेंज तक आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं। और देखो कितनी अच्छी सुंदर डिज़ाइनिंग के साथ भैया इसको मुझे दिखा रहे थे। इसका ना डिज़ाइन जो था ऊपर का बहुत प्यारा था, कटदाने का वर्क था, मिरर वर्क था। तो ये कलेक्शन आपको थ्री फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाता है। इसके अलावा आप काफ़ी अच्छा कलेक्शन और भी डिज़ाइन में खरीद सकते हो। तो यहाँ पर मुझे कान्हा जी की पगड़ी नज़र आई थी और इनका जो साइज़ था ना वीडियो में काफ़ी छोटा लग रहा है और ये ना काफ़ी बड़े साइज़ में आपको मिल जाती है। 9-10 नंबर तक के कान्हा जी की आपको पगड़ी मिल जाएगी पचास पचास रुपये में। अगर दस दस रुपये की छोटी छोटी पगड़ी खरीदना चाहते हो कान्हा जी की, वो भी आपको बहुत सारे सुंदर सुंदर कलर में आसानी से इस मार्केट में sunday के दिन मिल जाती है। तो कान्हा जी की पोशाक भी अभी आप वीडियो में देखने वाले हो। अब मैं आपको दिखा रही हूँ कुछ जेंट्स कलेक्शन। जेंट्स के लिए बने यहाँ पर आपको मात्र पचास पचास रुपये में काफ़ी अच्छी बेल्ट्स मिल जाती हैं। इसमें आपको दो कलर ही मिलते हैं और जो पचास रुपये अगर इनके लिए देखे जाए ना तो उस हिसाब से ये बेल्ट काफ़ी अच्छी हैं। उसी के साथ में यहाँ पर मैं आपको वन फिफ्टी रुपीज़ में बॉयज़ के कुछ शेड्स दिखा रही हूँ जो आपको इस तरह के बॉक्स में मिलते हैं। और ये ना प्लास्टिक के बिल्कुल भी नहीं है, जैसे जो उनका ग्लास होता है ना वो कांच का ही है, मतलब ग्लास का ही है, प्लास्टिक के शेड्स ये आपको नहीं मिलेंगे। तो जेंट्स के लिए आप अच्छी कलेक्शन यहाँ से खरीद सकते हो। तो नेक्स्ट यहाँ पर मैं आपको कुछ घड़ियाँ दिखा रही हूँ, रिस्ट वॉच दिखा रही हूँ। इनकी प्राइस रेंज 200, 150 और 100 रुपीज़ है। इसमें लेडीज़ और जेंट्स दोनों की कलेक्शन आपको मिल जाती है। 150 के डिज़ाइन मुझे काफ़ी प्यारे लगे थे नीचे वाले, और साथ ही साथ आप कुछ स्मार्ट वॉचेस भी यहाँ पर खरीद सकते हो। अब मैं आपको sadarbazar में बिकने वाले कुछ ट्रॉली बैग दिखा रही हूँ जो कि इस बार मुझे बहुत अच्छी क्वालिटी में नजर आए थे। ये फैब्रिक वाले बिल्कुल भी नहीं थे, ये फ्लेक्सिबल क्वालिटी में आपको मिलेंगे, मतलब इनका जो मटीरियल था ना फ्लेक्सिबल था। और इस तरह के छोटे बड़े साइजेस आप इसमें ले सकते हो। और इनकी प्राइस मुझे भैया ने पंद्रह सौ रुपये से लेके पैंतीस सौ रुपये तक बताई थी, क्योंकि इनके साइजेस छोटे बड़े हैं। तीन साल की वारंटी के साथ आप sadarbazar से भी इस तरह के ट्रॉली लगेज खरीद सकते हो और रेट कम भी करा सकते हो जब आप इनको खरीदने वाले हो। और इस बार ना मुझे बहुत अच्छी चीज़ दिखी थी, मात्र बीस बीस रुपए में इस तरह के आपको बटन्स के पैकेट मिल रहे थे और सारे ही डिज़ाइनर बटन थे, तो बुटीक कलेक्शन आप खरीद सकते हो। और इस तरह के पैड भी मुझे नज़र आए थे, जिस तरह से आजकल हर ड्रेस में आपको पैड लगाने होते हैं कटिंग टेलरिंग के लिए, ब्लाउजेज में पैड लगाने, वो भी आपको बीस बीस रुपए में मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं। यहाँ पर मुझे हल्दी मेहंदी के साठ साठ रुपए के पैक नज़र आए थे। और देखो भाई इतनी गर्मी में किसके घर में शादी हो रही है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि गर्मी ने ना सारा सिस्टम बिगाड़ा हुआ है। मार्केट में जाओ, जल्दी जल्दी शॉपिंग करके आओ, सुबह सुबह घर से जाओ, तो ऐसा सिस्टम कुछ चला हुआ है। तो आप मार्केट में जब गर्मी में आते हो ना भाई, मैं तो यही कहूँगी sadarbazar में sunday के दिन आप शॉपिंग करने आते हो तो सुबह जल्दी आना। मैं भी काफ़ी जल्दी गई थी, लेकिन मैंने फटाफट से दो दो मार्केट को एक्सप्लोर किया। आप देख सकते हो इस तरह से sunday के दिन सदर मार्केट लगी होती है, स्ट्रीट मार्केट लगती है सारी sadarbazar के मेन रोड पर। मेन रोड ये sadarbazar का आपको नज़र आ रहा है। यहाँ पर भैया तीस तीस रुपए में कुछ कांच की चूड़ियों के पैकेट सेल कर रहे थे। आप देख सकते हो कि लोग कितनी जल्दी जल्दी यहाँ पर पॉलीथिन पैक करा कर लेकर जा रहे हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पर मैं आपको कुछ लेसेस के पैकेट दिखा रही हूँ। ये आपको पचास पचास रुपये में मिल जाता है। बीस बीस रुपये वाली लेसेस भी मैंने आपको अपनी वीडियोज़ में काफ़ी बार दिखाई है। ये आपको पचास पचास रुपये में आसानी से मिल जाते हैं। क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है। इसके अलावा आप बड़ा बंडल डिज़ाइनर लेसेस का खरीद सकते हो। ये आपको 150 और 180 की रेंज में मिलेगा। इसमें कुछ लटकन वाली लेसेस आप ले सकते हो। और मैंने यहाँ पर देखा था काफ़ी भीड़ थी, मैंने लोगों से बात भी की थी, वो अपनी शॉप के लिए और कटिंग टेलरिंग के लिए भी यहाँ से शॉपिंग करके जाते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पर आपको सौ सौ रुपये में कुछ जेंट्स के क्रॉक्स फ्लोटर्स मिल जाते हैं, जो कि सौ रुपये में काफ़ी हल्के फुल्के आपको नज़र आते हैं। तो गर्मी इतनी ज़्यादा थी ना कि मैं बीच की पटरी को छोड़कर जो साइड में शॉप्स होती है ना, शटर बंद होते हैं, छाया में वहाँ पर आ गई थी, तो वहाँ पर भी मुझे काफ़ी अच्छा कलेक्शन नज़र आया था। इस तरह की फाइव डी सीनरी आप ले सकते हो, साइजेस के अकॉर्डिंग इनके प्राइस हैं। ये सामने वाली आपको वन फिफ्टी में मिल जाती है, इससे बड़ी वाली टू हंड्रेड में मिल जाती है। सुंदर सुंदर डिज़ाइन प्रिंट आप इसमें ले सकते हो। तो भाई देखो गर्मी से अगर बचना है ना तो आप साइड में शॉप्स के पास भी आ सकते हो। आप शॉप पर देख सकते हो यहाँ पर भी धूप आनी शुरू हो गई थी, लेकिन भैया यहाँ पर कुछ बर्थडे डेकोरेशन, पार्टी डेकोरेशन का सामान सेल कर रहे थे, जिसमें बलून्स थे, पार्टी पॉपर्स थे और इस तरह के कुछ मुझे पाउच नजर आए थे जो कि एक सौ पचास रुपये में सेल हो रहे थे। इसी शॉप के आगे मुझे ना एक home decor के ये आइटम दिखे थे, जिसमें कुछ एनिमल फिगर थी जो कि बहुत अच्छी क्वालिटी में थे और इनके साइजेस भी काफ़ी बड़े-बड़े थे। ये आपको टू फिफ्टी पर पेयर के हिसाब से मिल जाते हैं। हाथी, घोड़ा, हिरन सब कुछ मुझे इसमें नज़र आया था। तो यहीं पर मैंने एक शॉप देखी थी बच्चों के खिलौनों की, और इन खिलौनों की क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी। पूरा किचन सेट इसमें आपको मिलेगा। अमूल बटर की इसमें <laughs> पैकिंग भी रखी हुई थी और ये आपको मिल जाता है सिर्फ सौ सौ रुपये में। तो देखो भाई लड़कियों के लिए किचन सेट में आपको पिंक कलर भी आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि पिंक कलर तो लड़कियों का फेवरेट होता ही होता है शुरू से ही। तो यहाँ पर कुछ बॉय गर्ल दोनों के लिए मैंने टॉय देखे थे। ये बॉटल और बॉल वाला टॉय भी आपको मिल जाता है।
इसके अलावा कुछ बॉयज़ के लिए मुझे बाइक दिखी थी, कार दिखी थी, हवाई जहाज़ दिखा था। तो ये सारा काउंटर था जो अच्छे अच्छे टॉयज़ का यहाँ पर आपको आसानी से मिल जाता है। पचास रुपये से सौ रुपये तक की रेंज में आपको ये कलेक्शन मिलती है। अब देखो भाई त्योहारों का सीज़न आने वाला है और सबसे पहले आएगी रक्षाबंधन। तो रक्षाबंधन के लिए ना कुछ इस तरह की मुझे कुछ लेडीज़ राखियाँ नज़र आई थी जिसका कलेक्शन थोड़ा कम था और उसी के साथ में भैया यहाँ पर कान्हा जी की पोशाक सेल कर रहे थे। पोशाक के साथ साथ मुझे कान्हा जी के ना छोटे छोटे इनर वियर नज़र आए थे। इसमें आपको बारह बारह के पैकेट के हिसाब से छोटे बड़े साइज़ में शॉर्ट्स मिल जाते हैं कान्हा जी के। आ, हर पैकेट का प्राइस अलग है, कोई सत्तर का है, कोई नब्बे का है, कोई सौ का है। लेकिन सबसे क्यूट जो लगती है ना मुझे ये छोटी छोटी खाट लगती हैं। इसमें हम अपने घर में कान्हा जी को भी बैठा सकते हैं और एज अ शो पीस भी इनको रख सकते हैं। छोटी वाली आपको मिल जाती है पचास पचास रुपये में और बड़ी वाली आपको मिल जाती है सौ सौ रुपये में। भाई देखो फोल्डिंग पे बेड पे सोने का मज़ा अलग होता है, लेकिन जो रिलैक्स मिलता है ना वो इस खाट पर ही मिलता है। तो किस किस के घर में आज भी खाट यूज़ होती है वो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। हमारे घर तो आज भी खाट यूज़ होती है, हमारे घर में तीन चार खाट है आज भी, ठीक है। तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। तो नेक्स्ट सदर sunday patri market में आप jewellery खरीद सकते हो। ये आपको साठ साठ रुपए के पैकेट मिल रहे हैं। अगर आप अपनी मनपसंद jewellery बहुत सस्ते दाम में खरीदना चाहते हो तो मेरे चैनल पर लेटेस्ट वीडियो आई हुई है rui mandi की, दिल्ली की मशहूर मार्केट, jewellery मार्केट, अपनी मनपसंद jewellery जहाँ से आप खरीद सकते हो तो वो आप चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो। उसमें आपको ए टू जी सारी jewellery नज़र आएगी, सबके प्राइस मैंने उसमें बताए हैं। तो ऐसी कलेक्शन आप sadarbazar की rui mandi से भी खरीद सकते हो। तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखना, काफ़ी मज़ा आपको आने वाला है। jewellery देखकर ना आपका मन ललचा जाएगा और जल्दी से आप sadarbazar में आने का सोचोगे। तो यहाँ पर ये नेक पीसेस आपको सिर्फ पचास पचास रुपये में मिल जाते हैं। तो भाई देखो जैसे धूप का मैं कारण बता रही थी, गर्मी का कारण बता रही थी, तो मैं दूसरी साइड शॉप्स के आगे आ गई थी। यहाँ पर भी सारा आपको बैंगल का कलेक्शन मिल जाता है, पचास पचास साठ साठ रुपए में इस तरह के बैंगल बॉक्स आपको मिल जाते हैं। तो ऐसी कलेक्शन आप ले सकते हो। इस तरह से मार्केट का व्यू है, शटर्स के आगे शॉप लगती है sunday के दिन, आप देख सकते हो किस तरह से मार्केट में भीड़ है। बीच का पोर्शन छोड़कर मैं साइड में आ गई थी, ठीक है। तो यहाँ से छाया छाया में मैं मार्केट में जा रही थी, rui mandi में जा रही थी। अब मैं इसी रास्ते से जब आप जाते तो आपको इस तरह की नेल पॉलिश मिल जाएंगी, bangles मिल जाएंगी, कॉम सेट मिल जाएंगे, मतलब ए टू जी घर का सामान ले लो, jewellery का सामान ले लो, वो आपको आसानी से मिल जाता है। तो जैसे मैं rui mandi में पहुंची, यहाँ पर ना बहुत ज़्यादा भीड़ लगी हुई थी, दस दस बीस बीस रुपए की एंकलेट पायल सेल हो रही थी। और आप देख सकते हो कि शॉप वाले लोग कितनी अच्छी ज़बरदस्त यहाँ से shopping करके जाते हैं। बीस बीस रुपए में भैया ऐसी एंकलेट सेल कर रहे थे जिनकी डिज़ाइनिंग मुझे बहुत प्यारी लग रही थी। और जो मेरी फेवरेट है वो हमेशा ही मल्टी कलर की फेवरेट होती हैं। तो मैंने यहाँ पर मल्टी कलर भी आपको दिखा दिया, कोड़ियों वाली भी दिखाती हूँ। तो ऐसी एंकलेट आपको बीस बीस रुपये में मिल जाती है और कभी कभी दस दस रुपये में भी मिल जाती है। जो होलसेल की शॉप होती है ना, वहाँ से आप सिर्फ दस दस रुपये में ऐसी कलेक्शन ले सकते हो। इन वाली आंटी जी ने ना बहुत सारा सामान खरीदा था अपनी शॉप के लिए। अब देखो भाई इतना प्यारे मंगलसूत्र दिखा रही हूँ मैं आपको साठ रुपये और सौ रुपये में विद इयरिंग।
मंगलसूत्र कभी कभी सिंगल ही मिलते हैं, इयरिंग के साथ नहीं मिलते, लेकिन जब आप rui mandi में आते हो ना, आपको इयरिंग के साथ बहुत सुंदर सुंदर डिज़ाइनर मंगलसूत्र मिल जाते हैं, लॉन्ग में और शॉर्ट में। पेंडेंट भी इनके आपको बहुत छोटे बड़े में मिल जाते हैं। ये आपको साठ रुपये और सौ सौ रुपये में मिल जाते हैं। उसके अलावा गोल्ड प्लेटेड वाले, बिल्कुल सोने के जैसे लुक वाले बड़े बड़े पेंडेंट वाले मंगलसूत्र भी आप पचास पचास और साठ साठ रुपये में खरीद सकते हो। देख लो, लग रहा है ना बिल्कुल सोने से कम नहीं, खो जाए गम नहीं, तो ऐसी कलेक्शन आपको मिल जाती है। तो जब आप rui mandi में आते हो ना तो आपको बीस तीस तीस रुपये में बहुत अच्छे अच्छे कंगन के सेट मिलते हैं। मुझे ये वाले कंगन ना बहुत प्यारे लग रहे थे, इनके कलर इतने प्यारे थे ना, फ्लोरोसेंट कलर में ही आपको मिलते हैं। और अनफॉर्चुनेटली भैया ने बोला कि ये पूरा बॉक्स ही आपको खरीदना पड़ेगा दो सौ सत्तर रुपये का। भाई देखो इतने सुंदर कड़े हैं ना, मैं चाह रही थी भैया मुझे पेयर के हिसाब से दे दें इस तरह के पैकेट बना बना के, लेकिन जब आप rui mandi में आते हो तो कुछ कुछ सामान ऐसा होता है जो बॉक्स के हिसाब से ही मिलता है, लेकिन ऐसे कंगन के सेट आपको तीस रुपये, बीस रुपये, चालीस रुपये में आसानी से पूरी मार्केट में मिल जाते हैं। ये वाली डिज़ाइनिंग मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थी उन वाले कंगन के साथ में। ठीक है, नेक्स्ट जब आप rui mandi में आगे बढ़ते हो तो आपको बीच में शिव मंदिर मिलता है। शिव मंदिर में सबसे पहले भगवान जी के दर्शन करना, उसके बाद उन्हीं की शॉप के आगे आपको ये कंगन की चूड़ियों के पैकेट मिल जाते हैं मात्र पचास पचास रुपए में। इस वाले पैकेट में तीन तीन दर्जन चूड़ियाँ सारी मेटल में होंगी, कलर काफ़ी प्यारे हैं, साइजेस भी इसमें छोटे बड़े आपको आसानी से मिल जाते हैं। और ये वाली जो मैं आपको पैकेट दिखा रही हूँ ये पचास रुपये में आपको चार दर्जन मिल जाते हैं और मेटल भी ना एकदम शाइनिंग वाला आपको उसमें मिलता है। ये भैया आपको शिव मंदिर के बिल्कुल साथ में ही सामने मिलने वाले हैं। तो rui mandi में आपको बहुत अच्छी कलेक्शन jewellery की मिल जाती है। इसमें रिंग्स हैं, हेयर पिन्स हैं और ये देखो बटरफ्लाई वाली हेयर पिन आपको वन ट्वेंटी में मिल जाती है। तो इस वाली शॉप पर ना मुझे कुछ प्राइस ज़्यादा लगे थे, भैया ने मुझे एक सौ पचास रुपये दर्जन के हिसाब से इनके प्राइस बताए थे, लेकिन जब आप मार्केट में और शॉप्स पर जाओगे ना ये आपको एक सौ बीस रुपये दर्जन में मिल जाएंगी। छः का पैकेट आप साठ रुपये में आसानी से ले सकते हो। लेकिन जो इनकी पिन्स थी ना उनके डिज़ाइन मुझे काफ़ी अच्छे लगे थे। ये आपको एक सौ पचास रुपये में पूरा पैकेट मिल जाता है। काफ़ी अच्छी क्वालिटी और डिज़ाइनिंग के साथ आप इस तरह के डिज़ाइनर पिन्स भी आसानी से खरीद सकते हो। इसमें एक दो पेयर आपको नहीं मिलेगा, पूरा पैकेट ही आपको खरीदना पड़ेगा और डिज़ाइन बहुत प्यारे प्यारे आपको इनमें मिल जाते हैं। तो यहाँ पर मुझे कुछ टियारास दिखे थे, पार्टी वियर क्लिप आप ले सकते हो, ये आपको साठ साठ रुपए में मिल जाते हैं। और यहाँ पर भैया के पास कुछ क्लचर भी थे, आ, कोई बीस का था, कोई तीस का था। और इस तरह के पार्टी वियर हेयर बैंड आपको मिल जाते हैं सत्तर रुपये से सौ रुपये की रेंज में। और यहाँ पर जो मैं आपको ये डिज़ाइनर जूड़ा दिखा रही हूँ ना फ्लोरल वाले, ये बहुत प्यारे थे। और यहाँ पर ना भैया की टेबल कुछ हिल रही थी, ऐसा लग रहा था भूकंप आ रहा है, और भैया मुझे प्राइस नहीं बता पाए थे क्योंकि वो अपनी टेबल सेट कर रहे थे, लेकिन क्वालिटी बहुत अच्छी थी उनकी। तो rui mandi में ना छोटी बच्चियों की साइजेस की चूड़ियाँ भी आसानी से मिल जाती है, मतलब जस्ट बॉर्न बेबी होगी ना, जो एक महीने की भी होगी, उसके साइजेस की चूड़ियाँ भी आपको आसानी से मिल जाती है। ये पच्चीस पच्चीस रुपये में आपको छोटी बच्चियों की चूड़ियों के पैकेट बहुत सारे प्यारे कलर्स में मिल जाते हैं। तो यहाँ पर ना भैया साठ रुपये दर्जन और एक सौ बीस रुपये दर्जन के हिसाब से नेल पेंट सेल कर रहे थे। ये आगे वाली साठ रुपये दर्जन है और ये बड़े वाली हैं एक सौ बीस रुपये दर्जन। और एक सौ बीस रुपये दर्जन जो होती है ना, उनकी क्वालिटी मुझे साठ रुपये दर्जन वाली से ज़्यादा अच्छी लगती है। साठ रुपये वाली ना मैंने एक बार ख़रीद ली थी, लेकिन वो ड्राई नहीं होती थी जल्दी से। तो आप जब भी खरीदते हो एक सौ बीस वाली खरीदना, शॉप के लिए खरीदने तो भैया आपको इस तरह से पूरा कैरेट बना कर देंगे, आप अपनी शॉप पर भी उसको आसानी से सेल कर सकते हो। यहाँ पर देखो दस दस रुपये में इयरिंग के पूरे पूरे पैक, मतलब छः छः जोड़ी इयरिंग है, किसी में दस जोड़ी भी आपको मिल जाएंगे और ये आपको सिर्फ दस दस रुपये में मिल जाता है। और भाई ये वाला कलेक्शन ना मेरा ट्रस्टेड खरीदा हुआ कलेक्शन है, मैं इतने सारे ये इयरिंग खरीद के लाती हूँ ना दस दस रुपये के, क्योंकि इनमें डिज़ाइनिंग इतनी प्यारी होती है और ये बहुत अच्छी क्वालिटी में होते हैं। बड़े वाले पैक आपको बीस बीस रुपये में मिल जाते हैं। मैंने भैया से बोला था भैया मुझे वाइट मोती में एक पैकेट निकाल दो, तो भैया ने बहुत मुश्किल से ढूंढ के <laughs> निकाला था मेरे लिए। तो इस वाली शॉप पर मैं पहुंची थी ना, इस पर भी पूरे शॉप पर सेल होने वाले कंगन के सेट आपको मिल जाएंगे। दो सौ चालीस, दो सौ पचास, दो सौ सत्तर रुपये तक की रेंज में आप इस तरह का पूरा पैक खरीद सकते हो। देखो भाई शॉप वाले लोग अपनी शॉप पर इस तरह की चूड़ियाँ सेल कर सकते हो। और ऐसी शॉपिंग आपकी कहाँ से होती है? दिल्ली के sadarbazar की रुई मंडी से। ये मार्केट सातों दिन आपको खुली मिलेगी। अब देखो ये वाले कंगन ना मुझे बहुत सुंदर लग रहे थे, मैंने सोचा भैया लूज में दे देंगे, लेकिन भैया ने कहा नहीं भाई पूरे एक दर्जन ही खरीदने पड़ेंगे। भाई मैंने सोचा भैया एक दो दे दो, भैया कह रहे नहीं एक दर्जन से कम नहीं मिलेगा। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपकी शॉप है आप जब भी दर्जन में खरीदोगे, भाई घर की सारी लेडीज़ मिलकर इकट्ठी शॉपिंग कर लो, फ्रेंड्स सिस्टर सब मिलके इकट्ठी शॉपिंग कर लोगी ना, सब आपस में इनको बांट लेना, पैसे भी बांट लेना, लेना देना कर लेना। तो ऐसी कलेक्शन आप पर्सनली भी खरीद सकते हो। देखो मार्केट इस तरह से लगी हुई होती है, किस तरह से शॉप्स लगी होती हैं। मैं आपको पूरा मार्केट का व्यू दिखाती हुई चलती हूँ ताकि आप फर्स्ट टाइम कभी भी मार्केट में आओ तो आप थोड़े विचलित ना हो कि हम कैसे शॉपिंग करें, कैसा क्या माहौल है। तो सारी डिटेल मैं आपको वीडियो में देने की कोशिश करती हूँ। यहाँ पर आपको बिछुए मिल जाएंगे, पूरा बॉक्स भी खरीद सकते हो, एक दो जोड़ी भी भैया यहाँ पर आसानी से दे देते हैं। कोई दस के दो हैं, कोई बीस के चार हैं। और देखो कितने सुंदर सुंदर डिजाइनिंग है भाई, मैं आपको डिब्बे में ना पूरा कैमरा घुसा के दिखा रही हूँ किस तरह से डिजाइनिंग आपको मिल जाती है, क्योंकि इतने सारे बॉक्स में से एक एक डिज़ाइन दिखाना भाई मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। अगर मैं भैया को कहूँगी ना भैया मुझे अपनी शॉप से भगा देंगे, तो आप ऐसी डिज़ाइनिंग देख सकते हो। साठ साठ रुपए के यहाँ पर मैं आपको क्लचर दिखा रही हूँ, इसमें छोटे बड़े साइजेस आपको मिल जाते हैं। ये भी आप पूरा पैकेट खरीद सकते हो, ये आपके पूरा साल चल जाएंगे। भाई देखो क्लचर तो ऐसी चीज़ है ना कि आजकल की गर्मी में हम अपने बालों में ना चौबीस घंटे क्लचर लगा के रहते हैं, क्योंकि बालों में इतनी ज़्यादा गर्मी लग रही है ना, मेरा तो यही हाल है, चौबीस घंटे मेरे बालों में क्लचर लगा हुआ है जूड़ा बन के। नेक्स्ट यहाँ पर आपको पचास पचास और साठ साठ रुपये में इस तरह के नेकलेस मिल जाते हैं, जिसमें चोकर भी होगा और कुंदन वाले होंगे, जरकन वाले होंगे, पर्ल वाली डिज़ाइनिंग चोकर में लेनी है, किसी भी तरह की डिज़ाइनिंग में मात्र पचास और साठ रुपये में आप ऐसी कलेक्शन ले सकते हो। और कुछ इस तरह के ना मुझे डिज़ाइनर पीस भी दिखे थे सिल्वर और गोल्डन में, आप देख रहे हो ना कितने बड़े बड़े इयरिंग है, मतलब वेस्टर्न ड्रेसेस के साथ पहनने के लिए भी आपको ईजिली इस तरह के इयरिंग मिल जाते हैं। इसमें दो कलर दिखाए थे भैया ने, देख रहे हो कितने लंबी लंबी इनकी डिजाइनिंग है, हैंगिंग वाले ये आपको आसानी से मिल जाते हैं। और एथनिक में पहनने के लिए आपको इस तरह के चोकर्स भी पचास साठ रुपए में आसानी से मिल जाते हैं। कलर हर नेक पीस में आपको ऑलमोस्ट मिल जाते हैं। अब मैं आपको जो पहले वाला नेक पीस दिखाया था ना, उसी में एक और कलर दिखा रही हूँ। और ऐसी डिजाइनिंग आपको मार्केट में काफ़ी शॉप्स पर नज़र आती हैं। जो सदर संडे patri market होती है ना, वहाँ पर ये डेढ़ सौ के दो मिलते हैं। भाई वहाँ से मत खरीदना, वो महंगा पड़ेगा। sadarbazar की rui mandi में आकर खरीदोगे ना, पचास और साठ रुपए का एक पैकेट आपको आसानी से मिल जाएगा। और ये जो मैं आपको मांग टीका और कानों के दिखा रही हूँ ना, पूरा सेट ये मात्र साठ साठ रुपए में आपको आसानी से मिल जाता है। तो jewellery होती है ना, वो rui mandi में सस्ती मिलती है, sunday को सदर patri market में थोड़ी सी वो महंगी आपको मिलती है। पहले तो मैंने आपको बिछुए दिखाए थे, अब बिछुओं के साथ पहनने के लिए आपको कुछ गोटा चांदी की आर्टिफिशियल पायल मैं दिखा रही हूँ। इनकी रेंज दस बीस तीस रुपए से स्टार्ट होके दो सौ ढाई सौ रुपये तक होती है। आगे वाली आपको बीस और चालीस रुपए में मैं डिजाइनिंग दिखा रही हूँ। इसमें आप काले मोती की भी ले सकते हो, मतलब मैरिड अनमैरिड दोनों लड़कियों के लिए आपको डिफरेंट डिज़ाइन यहाँ पर मिल जाते हैं। और इनकी ना जो डिज़ाइन होती है भाई, असली की चांदी की पायल से कम नहीं होती है। और स्पेशली अगर आपको सिर्फ चूड़ियाँ ही चूड़ियाँ खरीदनी है, घर की छोटी बच्चियों के लिए, बड़ों के लिए कंगन सेट, भाई rui mandi में आप ज़रूर विजिट करना। बीस तीस चालीस पचास रुपए तक आपको कंगन के डिज़ाइनर सेट मिल जाते हैं। जो वीडियो की बात मैं आपको बता रही हूँ ना कि मेरे चैनल पर आपकी मनपसंद jewellery की वीडियो है, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको कुछ इयरिंग दिखा रही हूँ, इनकी प्राइस होती है बीस बीस रुपये और इस बार भैया ने पता नहीं मुझे क्यों चालीस रुपये बताई थी। तो भाई देखो रेट ना मैं आपको बताती हुई चलती हूँ ताकि आपका किसी भी तरह का नुकसान ना हो, शॉपकीपर आपको ठग ना ले। तो ये वाले कलेक्शन आपको छोटे वाले बीस बीस रुपए में मिल जाएंगे, जो थोड़े बड़े होंगे वो पचास और साठ रुपए में मिलेंगे, और जो गोल्ड प्लेटेड वाले होते हैं ना वो भी आपको बीस बीस रुपए में आसानी से मिल जाते हैं। तो साइज़ के अकॉर्डिंग अपना दिमाग लगा लेना कि किसकी प्राइस कितनी होगी। ये झुमकियाँ थोड़े छोटे साइज़ में हैं तो ये आपको तीस और चालीस रुपए की रेंज में मिल जाती है। इसी में अगर बड़ा साइज़ लोगे तो वो साठ रुपये से अस्सी रुपये की रेंज में आपको मिलता है। कोई कोई भैया उनको एक सौ पचास रुपये का दो भी देते हैं। इस तरह की डिज़ाइनर इयरिंग आप खरीद सकते हो। और भाई देखो ऑक्सीडाइज में तो बहुत सारी jewellery आपको मिल जाती है। सामने प्राइस लिखा हुआ साठ रुपये पैंसठ रुपये, क्योंकि इनका साइज़ बढ़ चुका है। जो उससे पहले देखे थे उनकी साइज़ थोड़ी छोटी थी, तो साइज़ के अकॉर्डिंग यहाँ पर हर चीज़ों का दाम आपको मिलने वाला है। तो यहाँ पर बच्चों के कुछ मुझे नज़रिए दिखाई दिए थे, बच्चों के आ, कुछ हाथ पहनाने वाले कंगन दिखाई दिए थे जो छुन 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 बोलते हैं। ये आपको पूरा पैकेट खरीदना पड़ेगा, कोई तीस रुपये का पैकेट है, कोई पचास का है, कोई साठ का, क्योंकि सबके डिज़ाइन डिफरेंट है। तो नेक्स्ट यहाँ पर आपको तीस तीस रुपए के कुछ इस तरह के इयरिंग भी मार्केट में दो तीन शॉप्स पर मिल जाते हैं। कुछ भैया सिर्फ होलसेल में बारह पीस ही आपको देंगे, लेकिन बहुत सारी शॉप्स ऐसी होती है जहाँ पर आप सिंगल पीस भी खरीद सकते हो। तो ऐसे इयरिंग के काउंटर आपको पूरी मार्केट में देखने को मिलते हैं, आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग खरीद सकते हो। देखो भैया सुबह सुबह यहाँ पर ना इनकी पैकिंग कर रहे थे सेल करने के लिए। तो rui mandi में jewellery तो मिल ही जाती है आपको, कुछ इस तरह के सॉक्स, हैंकी के सेट भी आपको मिल जाते हैं, इनर वियर भी, लेडीज़ की लॉन्जरीज भी आप अच्छी कलेक्शन क्वालिटी में खरीद सकते हो। यहाँ पर ही मुझे बैंगल के बॉक्स नज़र आए थे, ये थे साठ साठ रुपए के। और देखो भाई फिर से मुझे मल्टी कलर वाली चूड़ियाँ नज़र आ गई थी, मतलब चूड़ियों की तो बहुत सारी वैरायटी आपको यहाँ पर मिल जाती है, सारी मेटल में है। और इस बाज़ार में ना आपको कांच की चूड़ियाँ मुश्किल से ही मिलेंगी, एक ही शॉप है जो कांच के कंगन कभी-कभी रखते हैं। अगर आपको कांच की चूड़ियाँ खरीदनी है ना तो आप कुतुब रोड पर जाना, ठीक है। ये तो rui mandi में तो आपको प्लास्टिक के, सीप के और मेटल के कंगन सेट चूड़ियाँ मिलती है। कांच की चूड़ियाँ खरीदने के लिए आप स्पेशली rui mandi में जाना, वहाँ पर बहुत सारी कांच की आपको वैरायटी मिलती है। ये भैया यहाँ पर फोटो फ्रेम सेल कर रहे थे सौ रुपये, एक सौ बीस रुपये, एक सौ पचास रुपये और सिंगल वाला आपको मिल जाएगा साठ सत्तर रुपये की रेंज में। तो I hope आपको चिलचिलाती गर्मी के आतंक में आज की वीडियो का कलेक्शन पसंद आया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye, Jay Mata की।